रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। बाइक की आमने सामने की भिड़ंत, एक गंभीर भोपाल रेफर बेगमगंज। शनिवार रात्रि आठ बजे शादी का प्रोग्राम करके अपनी दुकान लौट रहे नरेंद्र यादव के सामने से आ रही बाइक से भिड़ंत हो गई। भिड़ंत में घायल हो गए नरेंद्र यादव। जानकारी के अनुसार रामनगर निवासी नरेंद्र यादव एक शादी के प्रोग्राम करके रात्रि आठ बजे अपनी दुकान आ रहे थे, तभी अचानक सामने से आ रही रोड पर बने मोड़ पर एक बाइक चालक सामने से आ गया और बाइक को टक्कर मार दी और भाग गया। नरेंद्र यादव को पैर में गंभीर चोट आई, पैर के पंजे और टखने में फ्रैक्चर होने से सिविल अस्पताल बेगमगंज लाया गया, जहां डॉक्टर ने प्राथमिक उपचार के बाद रेफर कर दिया गया। परिजनों के द्वारा नरेंद्र यादव को गंभीर हालत में भोपाल एम्स हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां आज पैर के पंजे का ऑपरेशन होना है। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। जतारा से हमारे संवाददाता नीरेंद्र चौबे की रिपोर्ट। जतारा में दो सगे भाइयों के एक साथ चिता जली, लोगों के झलके आंसू, गाय ने भी दी श्रद्धांजलि। जतारा नगर में कल एक दिल दहला देने वाली घटना घटी, जिसमें जतारा के दो सगे भाई अमित शुक्ला और आशीष शुक्ला दोनों भाइयों की कल पृथ्वीपुर थाना अंतर्गत चंद्रपुरा के पास एक कार एक्सीडेंट में दोनों भाइयों की मौत हो गई, जिसकी खबर पाकर जतारा नगर में सनसनी फैल गई और पूरा जतारा नगर में मातम छा गया, जिसकी आज अंत्येष्टि थी जतारा के मुक्ति धाम में की गई। यहाँ लगभग एक हजार की संख्या में लोग अंत्येष्टि में शामिल होने के लिए पहुंचे। दो सगे भाइयों की चिता जल रही थी, लोगों के आंसू निकल रहे थे, तभी इसी बीच एक गाय आई और दोनों भाइयों की अंत्येष्टि की जगह बीच में खड़ी होकर आंखों से आंसू झलक रहे थे, पूंछ हिला रही थी, सिर हिला रही थी। उन्होंने दोनों भाइयों की आत्मा को शांति प्रदान कर सच्ची श्रद्धांजलि देकर वहां से चली गई। अंत्येष्टि में गाय का आना एक चर्चा का विषय बना हुआ है। जतारा से हमारे संवाददाता नीरेंद्र चौबे की रिपोर्ट।